मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं, जनरली मेल में 14 से लेकर 16 तक होता है, फीमेल में जो है ये 12 से लेकर 14 तक आपको जनरली जन, इन जनरल देखने मिलेगा आपको, ठीक है। लेकिन जब इसका लेवल जो है वो 8 या 7 से कम होता है तो मतलब सीवियर एनीमिक कंडीशन होती है, और कभी-कभी हीमोग्लोबिन काउंट एकदम तेजी से दिया, यदि किसी का हीमोग्लोबिन काउंट 6 या 7 चल रहा है ना, तो please take medical care, doctor से संपर्क कीजिए और जो है हिमेटोलॉजिस्ट को डॉक्टर संपर्क कीजिए। एक तो नॉर्मल जनरल फिजिशियन को दिखाओ। देखो बेटा बता रहा हूं कुछ बातें जो हमारे हमको पता नहीं होती है और हम अनअवेयर नहीं होते, इसलिए हम कई बार गलती कर बैठते हैं। यदि आपके परिवार में आसपास किसी का हीमोग्लोबिन का स्तर 6 और 7 है, 6 और 7 है, तो नंबर एक, एक एमडी मेडिसिन डॉक्टर से जाकर मिलिए। किससे? एमडी मेडिसिन या अच्छे जनरल फिजिशियन, अच्छे स्टेब्लिश पुराने जनरल फिजिशियन या एमडी मेडिसिन से जाकर मिलिए। साथ ही साथ एक हिमेटोलॉजिस्ट डॉक्टर से भी कंसल्ट कीजिए। मेडिकल कॉलेज में हेमेटोलॉजी का लैब होता है, वहां डॉक्टर होते हैं, आप उनसे कंसल्ट कीजिए तो ब्लड का डिटेल एनालिसिस करेंगे वो कि ऐसा क्यों है, क्या एनीमिया है, एनीमिया है तो उसका कारण क्या है। जरूरी है जानना कि हीमोग्लोबिन काउंट कम क्यों है मेरा, ठीक है। कभी-कभी ये काउंट सडनली नीचे गिरता है तो वैसे में व्यक्ति की इमीडिएट डेथ भी हो जाती है। मेरे एक रिलेटिव है, उनके, आ, उनकी सिस्टर को का हीमोग्लोबिन काउंट 6-7 रहा करता था। मैं कई बार समझाया उनको, लेकिन उनको समझ में बात नहीं आई उस बार। ये कई बार आदमी क्या करता है कि वो कैजुअली लेता है, घर वाले जब घर में कोई अप-, अपनी सलाह देता है तो सडनली उनकी सिस्टर को कुछ वीकनेस लगा, बेहोश हो गए एक दिन, हीमोग्लोबिन काउंट 2 निकला, आईसीयू में एडमिट किया गया, खत्म हो गई। कौन दोषी, क्या हुआ ऐसा, आज तक मालूम नहीं चला कि इतना तेजी से कैसे गिर गया नीचे, क्या प्रॉब्लम थी, किस तरह का एनीमिया था। तो वो हिमेटोलॉजिस्ट हुए, मेडिसिन वाले डॉक्टर, वो एनालाइज करते हैं इसको पूरे को कि समस्या क्या है, जरूरी बेटा, ठीक है ना, क्लियर। देखो छोटी छोटी सावधानियां होती हैं, हम रखें तो हमारे फैमिली के लोग स्वस्थ रह सकते हैं, खुश रह सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या आपसे।